राची में होने वाले T20 मैच को लेकर अदालत के हस्त छेप की मांग की गई है। दरसल एक वैक्ति ने अधिवक्ता के माधियम से अदालत से यह प्राथना किया है कि राची में होने वाला मैच सरकार के द्वारा पुरू घोसित एसोपी का सरासर उनलंगन है। संबंधित वैक्ति का कहना है कि अभी मंदिरों और अन्य सारवजनिक अस्थलों के लिए नियमों को कड़ाई से पालन के निर्देश जारी है। अदालतों के लिए भी कथित निर्देश यथावत है। फिर क्रिकेट मैच के दोरान कुरोना गैडलाइन में छूट क्यू दी गई है। वैक्ति का यहाँ भी कहना है कि यदि सरकार को क्रिकेट प्रेमियों के लिए प्राकृती से कोई ऐसी छूट की सुचना प्राप्त हुई हो तो आम जन को आउगत कराने का कश्ट करे। यह जनहित का मामला दिख रहा है इसलिए अदालत को इस मामले में सोतक संग्यान लेकर हस्तचेप करने की मांग की है। प्रवेश की अनुमती दी गई है। साथ ही उसमें अंदर खाने पीने की जो सामग्री है। उसकी भी बिक्री का आदेश जारी किया गया है। यह सरकार के द्वारा जारी एसोपी का सरासर उलंगन है। और जब सार्वजनिक अस्थलों पे सरकार के द्वारा पावन्दिया लगाई गई है। मंदिरों में, अदालतों में या जित्ते भी सार्वजनिक अस्थल या कारियाले हैं, उनमें 50% स्ट्रेंथ के साथ हभी कारिय प्रारम हुआ है। कोविड-19 के गाइड लाइन्स को देखते हुए, ये खबर आना कि 40,000 दर्सकों के साथ मैच देखा जा सकेगा, तो आखिर किस नियम को सिथिल किया गया और किस परिस्थिती में पूरे स्ट्रेंथ के साथ मैच दिखाने की अनुमती दी गई है। इस पर सरकार को पुनर विचार करना चाहिए। नहीं तो इस मामले में अदालत संग्यान ले। अन्यथा ये जनहित का मामला है, ऐसी स्थिती में जनहित याच का दाखिल की जा सकेगी। कि अज़। एक्षण ये और ये सब्साइब। कि अज़।